कांग्रेस नेता Imran Masood इस वक्त हमारे साथ हैं। इमरान जी, कल बरेली में तौकीर रजा ने जो जेल भरो अभियान चलाया था उस पर काफ़ी हंगामा वहां पर हो गया, पथराव भी हुआ है, क्या कहेंगे आप इस पर?
देखिए, लोकतांत्रिक तरीके से अपनी बात रखने का अधिकार सबको है और ये एक नया ट्रेंड चालू हो रहा है जो आप अपनी बात भी नहीं रख सकते।
जी।
आप हल्द्वानी में जो घटना हुई उसका उच्च न्यायालय के अंदर डेट लगी हुई, उस डेट का इंतज़ार नहीं करोगे आप, आप न्यायालय की परवाह नहीं करोगे, उठा करके बुलडोज़र चलाओगे, हंगामा हो जाएगा, लोग मर जाएंगे, आपको परवाह नहीं है किसी चीज़ की।
जी।
आपको केवल राजनीतिक हित साधने के लिए तरह तरह के प्रपंच रचने की आदत हो गई। तो ये देश के अंदर ठीक नहीं है, ये बातें ठीक नहीं है। हमारा सबका देश है, संवैधानिक रूप से हमें जो अधिकार प्राप्त हैं उन अधिकारों की रक्षा करने का दायित्व सरकारों का होता है।
लेकिन जिस तरह से उनके बयान जो सामने आए तो लगता है कि वो भड़काने की कोशिश लगातार वो कर रहे थे और उनके भड़काने के बाद ही भारी भीड़ वहाँ पर जमा हुई और काफ़ी दहशत वहाँ पर हो गई और उसका जो असर है वो यूपी में भी कहीं ना कहीं देखने को मिला, तनाव हुआ है।
देखिए, तनाव किसी भी सूरत में ठीक नहीं है, चाहे वो करें चाहे वो करें, तनाव किसी भी सूरत में ठीक नहीं है, तनाव का नुकसान होगा।
जी।
लेकिन जो लोग राजनीतिक हित साधने के लिए तनावपूर्ण बातें कर रहे हैं, तनावपूर्ण हरकतें कर रहे हैं, वो किसी सूरत में देश के लिए, देश के हित में नहीं है।
तो मतलब जो उन्होंने किया है कि क्या कैसे देखते हैं फिर आप उनको?
मैं दोनों की बात कर रहा भाई, आप उन्हीं उन्हीं के ऊपर क्यों कर रहे हो? मैं तो दोनों की बात कर रहा हूँ और जो बात गलत है उसे गलत कह रहा हूँ।
जी। आपके गठबंधन के साथी Jayant चौधरी तो एनडीए में शामिल होने जा रहे हैं, तो क्या कहेंगे आप इस पर? क्या मानते हैं नुकसान होगा कुछ क्या?
देखिए, मुझे नहीं पता Jayant जी को क्या लगा उसके अंदर, क्या नहीं लगा।
जी।
मेरा मानना यह है, हो सकता है मैं गलत हूँ, मेरा मानना यह है कि Jayant जी को कोई फ़ायदा नहीं होगा।
तो भारत रत्न भी दे दिया है हाथों हाथ ही कल।
देखिए, उसके तो वो हकदार थे उसके तो हकदार थे चौधरी चरण सिंह जी।
जी।
किसानों की बात अगर इस देश के अंदर किसी ने की है तो वो चौधरी चरण सिंह थे, जिन्होंने किसान को देश की मुख्य धारा में लाने का काम किया, जिन्होंने पहली बार किया था कि देश की अर्थव्यवस्था खेत और खलिहान से चलती है। तो मैं समझता हूँ कि ये तो एक बहुत ही ऐतिहासिक कदम है, उसका सबको स्वागत करना चाहिए।
इंडिया गठबंधन में पहले नीतीश कुमार अलग हुए, अब Jayant चौधरी का जाना माना जा रहा है कि आने वाले समय में कुछ लोग और भी हैं पॉलिटिशियन जो चले जाएंगे छोड़कर, तो क्या लगता है कि कमज़ोर नहीं होगा गठबंधन?
अकेला ही चला था जानिब मंजिल मगर लोग आते गए कारवां बनता गया। ये राहुल गांधी का काफिला है, ये चल रहा है, कौन जा रहा है कौन आ रहा है उससे कोई बहुत लंबा चौड़ा फर्क नहीं पड़ने वाला है। लड़ाई बिल्कुल सीधी सीधी है देश के अंदर, एक तरफ एक विचारधारा है, दूसरी तरफ दूसरी विचारधारा है। एक के ध्वजवाहक भारतीय जनता पार्टी है, दूसरी की ध्वजवाहक कांग्रेस है। जो बीच के लोग रास्ता इख्तियार कर रहे हैं वो बीच का कोई रास्ता नहीं है।
तो ये थे Imran Masood जिन्होंने मौलाना तौकीर रजा और Jayant चौधरी को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी है। TV9UP के लिए Saharanpur से विकास कपिल।